सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग? तो आज हम लोग इस वीडियो में पदार्थविज्ञान सब्जेक्ट में मनोनिरूपण अध्याय है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। इस अध्याय में, इस भाग में, चूंकि मैंने इस अध्याय को दो भाग में डिवाइड कर दिया है, ठीक है, तो क्योंकि लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा, तो इस भाग में हम लोग इसके परिचय, व्युत्पत्ति, इसकी निरुक्ति कैसे हुई है, इसके अन्य पर्याय मतलब कि मन को अन्य किन किन नामों से जाना जाता है उसके बारे में, उभयात्मक इंद्रिय मतलब कि मन को उभयात्मक माना गया है इसके बारे में डिस्कस करेंगे, मन का अनेकत्व, मन एक है या अनेक है इसके बारे में जानेंगे, मन के लक्षण क्या क्या हैं और मन के गुण, इसके बारे में विस्तार से डिस्कस करेंगे। सो वीडियो को आगे देखने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, जिससे आपको आने वाले और भी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। साथ ही साथ आप हमें facebook और Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं मनोनिरूपण का परिचय, मतलब मन का परिचय। पदार्थविज्ञान में आत्मा निरूपण के पश्चात सातवें द्रव्य के रूप में मन का निरूपण किया गया है। मन का निरूपण एक ऐसा विषय है जिसके संबंध में आचार्यों ने बहुत कुछ वर्णन किया हुआ है। शास्त्रकारों, साहित्यकारों एवं अन्याय दार्शनिक विद्वानों मन के संबंध में कहा है कि मन एवं मनुष्याणाम कारणम बंध मोक्षयो, मतलब कि मनुष्य के जीवन में मनुष्य के जन्म ग्रहण और जीवन मुक्ति का कारण मन ही है। तात्पर्य यह है कि मानव जीवन का समस्त शुभाशुभ कार्य इसी मन की प्रेरणा से संचालित होता है। आचार्य चरक ने कहा है, अचेतनम क्रियावच मनश्चेतयिता परा, मतलब मन स्वयं अचेतन है परंतु क्रियावान है, इसका चेतयिता आत्मा है और यह अत्यधिक चंचल है। यह इतना अधिक चंचल है कि इसकी चंचलता के प्रमाण जो हैं वह महाभारत काल में भी मिलते हैं। ठीक है, इसमें संदर्भ में देखा जाए, संबंध में देखा जाए तो अर्जुन ने भी भगवान कृष्ण से पूछा है कि चंचला ही मना कृष्ण प्रमाथि बलवदम दृढ़म तस्याहम निग्रहम मन्ये वयोरिव सुदुष्करम। यह गीता का सिक्स बाई थर्टी फोर्थ श्लोक है। इसमें अर्जुन बोलते हैं, हे कृष्ण, मन बहुत चंचल, प्रमाथी, बलवान तथा दृढ़ है, उसका निग्रह मैं वायु की भांति दुष्कर मानता हूँ। भगवान ने इससे स्वीकार भी किया और कहा है, असंशयम महाबोहो मनोर्दुनिग्रह चलम, मतलब हे अर्जुन, इसमें कुछ भी संदेह नहीं है कि मन बहुत ही दुर्निग्रह और चल है। फिर अगर इसके बाद मन के संदर्भ की बात की जाए कि मन का उल्लेख कहाँ कहाँ पे आता है, तो आचार्य चरक ने चरक संहिता में मन का मुख्य रूप से पांच स्थानों में विशेषता निरूपण किया है।
ठीक है, प्रथम उन्होंने सूत्र स्थान के अष्टम अध्याय जिसे इंद्रियोपक्रमणी क्रमणीय अध्याय, फिर उसके बाद विमान स्थान के आठवें अध्याय में, फिर शारीर स्थान के प्रथम अध्याय कतिधा पुरुषीय अध्याय, फिर इस, उसके पश्चात शरीर स्थान के ही इसी तृतीय अध्याय जिसे खुटक गर्भाव क्रांति अध्याय नाम से जाना जाता है, एवं चतुर्थ अध्याय मतलब महती गर्भाव क्रांति में मन का प्रतिपादन किया है। फिर अगर व्युत्पत्ति की बात की जाए तो मन ज्ञाने बोधने व धातु से सर्वधातु भ्यो असुन द्वारा असुन प्रत्यय करके मनस यह मन शब्द बना है। फिर निरुक्ति अगर देखी जाए <clears throat> तो व्युत्पत्ति के आधार पर मन की निरुक्ति कुछ इस तरह है। मन्यते ज्ञायते बुध्यते अनेन इति मना, अर्थात जिसके द्वारा जाना जाता है, ज्ञान प्राप्त किया जाता है या बोध होता है, उसे मन कहते हैं। अतः मन का शाब्दिक अर्थ ज्ञान कराने वाला साधन होता है। आचार्यों ने इसकी एक और निरुक्ति दी है जो है मननात् मना, मतलब मनन करने की क्षमता होने के कारण इसे मन कहा जाता है। व्याकरण के अनुसार मन का लिंग नपुंसक लिंग माना जाता है। फिर देखते हैं मन के पर्यायवाचक शब्द। तो अमरकोश संहिता के हिसाब से चिंतंतु चतो हृदयम स्वांतम हिन्मानसम मना, मतलब मन के क्या पर्यायवाचक शब्द होते हैं? चित्त, चेत, हृदय, स्वांत, हत, मानस और मन, ये पर्यायवाचक शब्द हैं। मन का अन्य नाम सत्व भी है। इसका अन्य नाम अति इंद्रिय भी है। तो पांच ज्ञानेंद्रियां, पांच कर्मेंद्रियां एवं एक मन, इस प्रकार कुल ग्यारह इंद्रियां होती हैं, जिसमें मन उभयात्मक अर्थात ज्ञानेंद्रिय और कर्मेंद्रिय दोनों हैं। अतः इसे अतीन्द्रिय माना गया है। कारण यह है कि सभी इंद्रियों के एक एक विषय नियत हैं और मन का सभी इंद्रियों के विषय से संबंध है। इसका संबंध जब किसी इंद्रिय से होता है तभी वह इंद्रिय अपने विषय को ग्रहण करने में समर्थ होती है। इसी कारण से इसे अति इंद्रिय के नाम से भी जाना जाता है।
जैसे बाह्य ज्ञान के कारण चक्षु आदि जो इंद्रियाँ हैं, उन्हें अतिक्रांत कर लेने के कारण मन अतीन्द्रिय कहा गया है। कारण यह भी है कि मन के साथ योग होने से ही इंद्रियाँ अपना अपना कार्य करती हैं, अन्यथा वे अपने कार्य को करने में असमर्थ रहती हैं। अथवा अति इंद्रिय इस शब्द से चक्षु राशि इंद्रियों को भी यदि अतीन्द्रिय कहा जाए तो अति इंद्रिय चक्षुरादि से भी मन अधिक सूक्ष्मतर है या बहुत दुख के साथ निग्रहित अर्थात नियंत्रित होता है।
इसको
सत्व संज्ञक के नाम से भी जाना गया है, अर्थात इसकी सत्व संज्ञा होने से इसे भी सत्व भी कहते हैं। एक ने इसे चेत कहा है, अर्थात तंत्रांतर में यह चेत एवं चित्त नाम से भी कहा गया है। इसका अन्य नाम तदर्थात्म संपदा यच्चेष्टम भी है, मतलब मन के विषय आत्मा की संपत्ति के अधीन है। चेष्टा व्यापार जिसका वह तदार्थन तदार्थम संपदा यच्चेष्टम मन है। इसके अतिरिक्त चक्षुरादि इंद्रियों की अपने अपने विषय को ग्रहण करने की जो भी चेष्टाएँ हैं, उनका कारणभूत अर्थात प्रवर्तक मन ही है। प्रथम मन में ही कार्य करने की प्रवृत्ति होती है और जब वो कार्य देखना, सुनना, चलना आदि चाहता है, तब उस कार्य को करने वाली इंद्रियों से स्वयं संबंधित हो उस कार्य को संपन्न करता है मन। ठीक है, इसीलिए कहा भी गया है कि इंद्रियाँ मन पूर्वक ही अपने अपने विषयों को ग्रहण करने में समर्थ होती हैं। यदि इंद्रियाँ का और मन का योग ना हो तो इंद्रियाँ अपने विषयों को ग्रहण नहीं कर सकती। फिर इसके बाद देखते हैं मन का एकत्व या अनेकत्व। तो शरीर में मन वस्तुतः एक ही है, परंतु एक रहते हुए भी वह उपाधि भेद से अनेक कहा माना गया है। इसलिए कहा चरक सूत्र स्थान के आठवें अध्याय के पांचवें श्लोक में कहा गया है कि एक पुरुष में मन एक और अणु है, किंतु वह मन के विषय जो चिंतयादि हैं उनकी विविध चिंतना में से कैसे कभी धार्मिक विषयों की चिंतता, कभी कामादि अन्याय विषयों की चिंता, इसी प्रकार इंद्रियों के जो अन्य विभिन्न विषय हैं उन विभिन्न विषयों की चिंता, अर्थात कभी कुछ सुनने लगना, कभी कुछ देखने लगना, कभी किसी की सुगंध लेने लगना, इसी प्रकार कभी कुछ कभी कुछ विभिन्न मानसिक कल्पनाओं में अर्थात विभिन्न विषयों में रह रहकर मन के व्यभिचरित होते रहने एवं रज तम तथा सत्व गुण के योग से अर्थात एक ही पुरुष में जो मन है वह कभी रजोगुण की वृद्धि से क्रोधयुक्त हो जाता है तो कभी तमोगुण की वृद्धि से अज्ञान हो जाता है।
कभी सत्वगुण की बहुलता से शुद्ध पवित्र भावयुक्त हो जाने से एक होते हुए भी अनेक मन की भांति प्रतीत होने लगता है। ऐसा प्रतीत होता है कि इस पुरुष के शरीर में कई मन है, किंतु यह बात नहीं है, मन अनेक नहीं है। यदि अनेक है तो एक काल में उसे प्रत्येक इंद्रिय में प्रवृत्त होना चाहिए। सुनना, देखना आदि सब विषय एक ही साथ उस मन को ग्रहण करना चाहिए, परंतु ऐसा नहीं है। एक समय में वह मन अनेक में प्रवृत्त न होकर एक ही इंद्रिय से संयुक्त हो, केवल उसके ही विषय को ग्रहण करता है और इससे एक काल में सभी इंद्रियों की प्रवृत्ति नहीं होती है। जिस समय मन चक्षु से संयुक्त होता है उस समय घ्राण से नहीं, जिस समय घ्राण से संयुक्त होता है उस समय चक्षु से नहीं। इससे यह सिद्ध हो जाता है कि मन एक है, अणु है और अणु है। एक ही पुरुष में कभी रजोयुक्त, कभी तमोयुक्त, कभी सत्वयुक्त जो मन होता है वह पुरुष तदत गुण परक कार्य करने लगता है। इस संबंध में कहा गया है कि जिस गुण से युक्त मन पुनः पुनः पुरुष का होता रहता है, उस गुण से युक्त वह मन सात्विक, राजस, तामस कहा जाने लगता है। इसका कारण उस गुण की वृद्धि है, अर्थात उस गुण का तथा मन का अधिक संबंध है। सत्व गुण की अधिकता से पुरुष का मन सत्वयुक्त हो जाता है, वह पुरुष की सात्विक कहलाता है और सत्वपरक कार्य जैसे पवित्राचरण युक्त होता है तथा सत्य संभाषण आदि करने लगता है। इसी प्रकार अन्य गुणों की भी वृद्धि से अन्य गुणयुक्त हो जाता है और मनुष्य अन्य गुण परक कार्य करता है। फिर इसके बाद देखते हैं मन का उभयात्मक होना। तो सांख्य दर्शन में मन को उभयात्मक इंद्रिय माना गया है, अर्थात मन ज्ञान एवं कर्म दोनों प्रकार के कार्य संपादित करने वाली इंद्रिय है। सुश्रुत ने सांख्य के आधार पर ही मन को उभयात्मक इंद्रिय कहा है। तो सुश्रुत शारीर स्थान के पहले अध्याय के चौथे श्लोक में उभयात्मकम मन मतलब ज्ञानेन्द्रिय एवं कर्मेंद्रिय दोनों का सहायक होने से मन को उभयेंद्रिय कहा गया है। फिर इसके बाद देखते हैं मन के लक्षण। तो मन की सत्तात्मक विवेचना करते हुए उपनिषद में कहा गया है कि मन के अन्यत्र होने के कारण मैंने नहीं देखा, नहीं सुना, मन देखता है और मन ही सुनता है। चरक शारीर स्थान के पहले अध्याय के अठारहवें और उन्नीसवें श्लोक में वर्णन है कि ज्ञान का अभाव और भाव ही मन का लक्षण है, अर्थात ज्ञान का होना और ना होना ही है। इसका क्रम यह है कि आत्मा, इंद्रिय, मन, इंद्रियों के विषय, इन चारों के परस्पर सन्निकर्ष अर्थात संयोग से ज्ञान होता है। किंतु आत्मा, इंद्रिय तथा इंद्रियों के विषय का संयोग होने पर भी यदि मन का संयोग ना हो तो उस दशा में विषय का ज्ञान नहीं होता। इस भाव को उक्त श्लोकों में बताया गया है।
कि आत्मा, इंद्रिय और इंद्रियार्थ के संयोग होने पर भी मन के असंयोग होने से ज्ञान नहीं होता है। वह ज्ञान मन के संयोग होने से ही होता है। जैसे एक साथ कई इंद्रियार्थों का इंद्रियों, सॉरी, जैसे एक साथ कई इंद्रियार्थों और इंद्रियों का संयोग रहने पर भी मन जिस इंद्रियार्थ से संयोग होता है उसी का ज्ञान होता है। युगपत एक साथ सब इंद्रियों से ज्ञान नहीं होता। इससे यह सिद्ध होता है कि मन एक और अणु है। चरक विमान स्थान के आठवें अध्याय में बताया गया है कि सत्व को मन कहते हैं और आत्मा के संयोग से शरीर का तंत्रक अर्थात धारक और प्रेरक है। यह भी मन का लक्षण माना गया है। इसके बाद अन्य आचार्य ने वर्णन किया है कि आत्मा, इंद्रिय और इंद्रियों के विषय इसके सन्निकर्ष में भी ज्ञान का भाव होना और अभाव होना मन का लक्षण है। इससे यह सिद्ध होता है कि मन एक है और वह जब तक जिस इंद्रिय के साथ संयुक्त नहीं होता तब तक आत्मा, इंद्रिय और इंद्रियार्थ रहते हुए भी ज्ञान नहीं होता है। चक्षुरी इंद्रिय और कर्णेंद्रिय के सामने उनके विषय रहते हुए भी उनका ज्ञान मन के संयोग बिना नहीं होता। वह ज्ञान भी एक समय एक ही इंद्रिय से होता है। इसके साथ न्याय दर्शन ने बताया है कि एक साथ अनेक विषयों का ज्ञान न होना मन का लक्षण है। तर्क संग्रह ने बताया कि सुख तथा दुख के ज्ञान का साधन जो इंद्रिय है वह मन है, अर्थात मन वह इंद्रिय है जिसके द्वारा सुख तथा दुख का ज्ञान होता है। वह प्रत्येक जीवात्मा के साथ नियत होने से अनंत परमाणु तथा नित्य है। तो कुल मिला के अगर देखा जाए तो इनके क्या-क्या लक्षण मिलते हैं, तो मन को मन एक और अणु बताया गया है, ठीक है, उसे तंत्रक अर्थात धारक और प्रेरक बताया गया है, ठीक है। उसके बाद ज्ञान का होना और ना होना मन का लक्षण बताया गया है, ठीक है, और मन के द्वारा सुख तथा दुख का ज्ञान होता है, ये भी मन का लक्षण बताया गया है। अगर मन के गुण की बात की जाए तो चरक शारीर स्थान के पहले अध्याय के उन्नीसवें श्लोक में बताया गया है कि अणुत्व मथ चैकत्वम दो गुणों मनसा स्मृतौ, अर्थात अणु होना और एक होना, ये दो गुण मन के होते हैं। तो मन के कौन से दो गुण हैं? अणु और एक। सो गाइज, ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है और इस वीडियो में हमने मनोनिरूपण के पहले भाग में इसके परिचय, व्युत्पत्ति, निरुक्ति, मन के पर्याय, उभयात्मक इंद्रिय, मन के अनेकत्व, मन के लक्षण और मन के गुण के बारे में डिस्कस किया है, ठीक है। अगले भाग में हम लोग मन के विषय, मन द्वारा ज्ञानोत्पत्ति क्रम, शरीर में मन का अधिष्ठान कहाँ कहाँ पे है, व्याधि में अधिष्ठान मन का कैसे होता है, मन का परीक्षण कैसे करते हैं और मनोविकृति की परीक्षा या पहचान कैसे की जाती है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। सो I hope आपको आज का वीडियो लेक्चर समझ में आया होगा। अगर लेक्चर के दौरान किसी प्रकार का कोई कन्फ्यूज़न है या कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आप हमें facebook और Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए and thank you so much.